दोस्तों, साल 2022 का दूसरा चंद्र ग्रहण 8 नवंबर 2022 दिन मंगलवार को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगेगा। छह राशियाँ होंगी करोड़पति। जी हाँ दोस्तों, 8 नवंबर 2022 को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगने वाले साल 2022 के दूसरे चंद्र ग्रहण के प्रभाव से 12 राशियों में से छह राशि वालों की किस्मत चमक जाएगी। आपको बता दें कि छह राशि वाले अब धन से मालामाल होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, वो खुशनसीब और भाग्यशाली छह राशियाँ कौन कौन सी है, जो कि 8 नवंबर 2022 दिन मंगलवार को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगने वाले साल 2022 के दूसरे चंद्र ग्रहण के प्रभाव से करोड़पति बनने वाली हैं। ये छह राशि वाले अब मालामाल होने वाली हैं। इस वीडियो में हम आपको उन्हीं छह खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में संपूर्ण और सटीक जानकारी देने वाले हैं। साथ ही साथ 8 नवंबर 2022 को लगने वाला साल 2022 का दूसरा चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं, सूतक काल का सही समय, सूतक काल किस समय से किस समय तक रहेगा, साथ ही साथ चंद्र ग्रहण किस समय से किस समय तक लगेगा, साथ ही साथ गर्भवती महिलाओं से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण और विशेष जानकारी देंगे। ग्रहण काल के दौरान क्या खाना चाहिए, क्या नहीं, और कौन से सावधानी बरतनी चाहिए। इस वीडियो में हम आपको आठ नवंबर आठ नवंबर को लगने वाले साल 2022 के दूसरे चंद्र ग्रहण के बारे में संपूर्ण और सटीक जानकारी देने वाले हैं। इसलिए आप अपने फायदे के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें, बिल्कुल भी मिस ना करें। दोस्तों, साल 2022 का दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण 8 नवंबर 2022 दिन मंगलवार को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगेगा। जी हाँ दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में चंद्र ग्रहण को एक विशेष घटना माना जाता है। इसका प्रभाव चर अचर जगत पर संपूर्ण जीव जंतु पर पड़ता है। साल 2022 का अंतिम चंद्र ग्रहण 8 नवंबर दिन मंगलवार को लगेगा। यह साल का आखिरी एवं दूसरा चंद्र ग्रहण होगा। जी हाँ दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साल 2022 का पहला चंद्र ग्रहण मई 2022 में लगा था। चंद्र ग्रहण हमेशा पूर्णिमा तिथि पर लगता है। इस बार भी चंद्र ग्रहण इस बार यानी कि 8 नवंबर दिन मंगलवार को कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगेगा। हिंदू पंचांग के अनुसार साल 2022 का दूसरा चंद्र ग्रहण 8 नवंबर 2022 दिन मंगलवार को लग रहा है और इस दिन कई सारे शुभ संयोग भी बन रहे हैं। यह भारतीय समय के अनुसार 8 नवंबर 2022 दिन मंगलवार को दोपहर एक बजकर बत्तीस मिनट से शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। आपको बता दें कि पूर्ण तौर से चंद्रग्रहण तब होता है जब सूर्य धरती पर चंद्रमा एक सीधे होते हैं तथा पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में होती है, तब चंद्रग्रहण की स्थिति बनती है। ये चंद्रग्रहण भारत समेत दक्षिणी पूर्वी यूरोप में, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी पूर्वी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अटलांटिक और हिंद महासागर में नजर आएगा। इसलिए इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव भारत पर भी पड़ेगा। हिंद हिंदू पंचांग के अनुसार चंद्र ग्रहण का सूतक काल ग्रहण लगने से 9 घंटे पहले शुरू हो जाता है। साल 2022 का दूसरा चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा, इसलिए इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल भी मान्य होगा। इस ग्रहण का धार्मिक प्रभाव भी मान्य होगा और खासकर गर्भवती महिलाओं को विशेष सावधानी बरतनी है। बड़े बूढ़े बच्चों को छोड़कर, रोगी को छोड़कर किसी को भी भोजन नहीं करना चाहिए। इस दरमियान आप भोजन ना पकाएं और अगर आपका भोजन बचा हुआ है तो उसमें तुलसी का पत्ता पहले से ही डाल दें ताकि आपका भोजन अशुद्ध ना हो। दोस्तों, गर्भवती महिलाओं को चाकू, सुई, कैंची, धारदार वाली वस्तुएं नहीं छूनी चाहिए। इसमें विशेषकर आपको नुकीली चीज़ें नहीं छूनी चाहिए और आपको एक कमरे में ही रहना चाहिए। दरवाजे बंद कर लें, खिड़की बंद कर लें ताकि चंद्रमा की रोशनी आप तक ना पहुंच पाए और बाहर ना निकलें, ज़मीन ना खुरदें। आप ग्रहण के समय भगवत चर्चा करें, धार्मिक पुस्तकों को पाठ करें, लेकिन दे मंदिर के यानी मंदिर पूजा पाठ में ना जाएं और ना ही छुएं, मूर्तियों को ना छुएं। आप महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, श्रीमद् भागवत महापुराण का पाठ करें, ओम नमः शिवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, जय श्री कृष्ण गायत्री मंत्र का जाप करें। ग्रहण लगने के बाद फिर आप नहा धोकर गंगा जल जरूर डालें नहाने के पानी में, फिर पूरे घर में गंगा जल से छिड़काव करें और यथासंभव अनुसार आप दान जरूर करें। दोस्तों, ग्रहण के समय आपको किसी की बुराई चुगली भी नहीं करनी चाहिए। खासकर ग्रहण लगने के समय भोजन वगैरह बिल्कुल ना करें और खुली आंखों से चांद को भी नहीं देखना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा आप चंद्रमा के मंत्रों का जाप करें, इससे लाभ होगा। चलिए अब जान लेते हैं कि आखिर कौन कौन सी भाग्यशाली राशियां हैं जो कि इस बार के चंद्र ग्रहण में करोड़पति बनने वाली हैं, धन से मालामाल होने वाली हैं। तो दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि वाली जात को बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। बता दें कि आपको अपार धन संपत्ति मिल सकती है, कई प्रकार के लाभ देखने को मिलेगा। यह चंद्र ग्रहण आपके लिए बहुत ही शुभ फलदायक रहेगा। दोस्तों, अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सकारात्मक रहेगा और इसमें आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त कर सकते हैं। कार्य में चली आ रही परेशानियां दूर हो जाएगी। लगातार आपके प्रयास आपको सफलता दिलाएंगे। साथ ही साथ अगर आप नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत करना चाहते हैं तो नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं। सफलता कदम चूमती चली जाएगी। ये चंद्र ग्रहण आपके लिए बहुत ही शुभ फलदायक रहने वाला है। कई महत्वपूर्ण अवसर आपको प्राप्त होंगे, उचित निर्णय और डिसीजन ले पाएंगे। कार्य क्षेत्र में इजाफा प्राप्त होगा।
लगातार आमदनी बढ़ सकती है। व्यापारिक क्षेत्र के लोगों के लिए भी विशेष लाभ होता हुआ नजर आएगा। सफलता कदम चूमती चली जाएगी। बता दें कि इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करेंगे। अब अगली जो राशि आती है वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि का आपको बता दें कि अब आपकी फूटी से फूटी किस्मत भी चमक जाएगी। ये चंद्रग्रहण आपके लिए शुभ रहने वाला है। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ देखने को मिलेगा। लगातार कार्यों में वृद्धि होगी, साथ ही सफलता कदम चूमेगी, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। कार्यों में चली आ रही परेशानियां दूर होगी। लगातार आपके प्रयास आपको ऊंचाइयों पर ले जाएंगे। कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे। इसमें आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। इसमें आपकी नई नौकरी लगेगी, नई जॉब लग सकती है और इसमें आप नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत कर सकते हैं। बता दें कि यह चंद्रग्रहण आपके लिए बहुत ही शुभ फलदायक रहने वाला है, कई प्रकार के लाभ दे, देने वाला है। अब अगली तीसरी जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर कुंभ राशि। कुंभ राशि का जात को बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकेगी। व्यापार अगर कर रहे हैं तो दुगना दल लाभ होगा। वैवाहिक जीवन उत्तम रहेगा। संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। जीवन साथी से संबंध काफ़ी मधुर बने रहेंगे। जीवन साथी से करीबी रिश्ते मजबूत रहेंगे और इसमें कुछ शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं। जीवन साथी को ज़्यादा से ज़्यादा समय दे सकते हैं। लव पार्टनर के साथ भी काफ़ी अच्छा वक्त बिताएंगे। लव लाइफ अच्छी और बहुत ही खूबसूरत रहने वाली है। कुछ विशेष अवसर आपको प्राप्त होंगे। कुछ नए लाभ देखने को मिलेंगे। लगातार आमदनी बढ़ सकती है। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक मुनाफा देखने को मिलेगा। लगातार कार्य आपके पूरे होंगे। जो कार्य अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। यानी कि दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त होगी। इसमें आप जो भी निर्णय और डिसीजन लेंगे सफलता कदम चूमेगी। अब अगली राशि है चौथी, वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि के जात को बता दें कि अब आप बहुत ही खुशकिस्मत रहने वाले हैं। अपार धन संपत्ति के मालिक बनेंगे। इसमें यह चंद्र ग्रहण आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। कई सालों के बाद ऐसा दुर्लभ शुभ संयोग बन रहा है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि इस बार इस चंद्र ग्रहण पर 80 वर्षों के बाद ऐसा महादुर्लभ शुभ संयोग बन रहा है, जिसके कारण इन राशियों को विशेष लाभ होगा। बता दें कि कार्य क्षेत्र में इन्हें लाभ होगा। कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता प्राप्त होती नजर आएगी। अब अगली पांचवी राशि है दोस्तों, बता दें मिथुन राशि। मिथुन राशि के जात को बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकेगी। कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक धन लाभ होगा। लगातार प्रयास करेंगे तो सफलता कदम चूमती चली जाएगी। इसमें जो भी निर्णय और जो भी डिसीजन लेंगे वो अवश्य पूर्ण होगी। साथ ही साथ इसमें आप विदेश की यात्रा करेंगे, विदेश जाने के सपने साकार होंगे। विदेश में अगर कोई कार्य रुका हुआ था तो वो भी पूरा होता नजर आएगा। साथ ही साथ इसमें मौज मस्ती एंजॉय करेंगे, गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, धन संपत्ति में लाभ होता हुआ नजर आएगा। कुछ कार्य ऐसे हैं जो काफ़ी समय से पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। लगातार प्रयास करेंगे तो सफलता कदम चूमती चली जाएगी। बता दें कि आप इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करेंगे। कुछ ऐसे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी समय से अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे।
बता दें कि आय आपकी बढ़ेगी और इसमें स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। अब अगली राशि यानी छठवीं जो राशि आती है दोस्तों, वो है कर्क राशि। कर्क राशि आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकेगी, भाग्य का उदय होगा। इसमें आप के बंद किस्मत के ताले खोलेंगे। ये चंद्र ग्रहण आपके लिए बहुत ही शुभ रहेगा। बता दें कि आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। इसमें उचित निर्णय और डिसीजन ले पाएंगे। नौकरी में प्रमोशन और साथ ही साथ सैलरी में वृद्धि होगी। उच्च अधिकारियों का सपोर्ट प्राप्त होगा। बड़े अधिकारी आपके कार्यक्षेत्र में आपकी सराहना कर सकते हैं, प्रशंसा कर सकते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी विशेष रहने वाला है। धन संपत्ति में अधिक से अधिक मुनाफा प्राप्त करेंगे। लगातार प्रयास आपको ऊंचाइयों पर ले जाएंगे। लगातार आपके प्रयास आपको सफलता दिलाएंगे। कुछ महत्वपूर्ण निर्णय और डिसीजन ले पाएंगे। आप इसमें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्त करेंगे। आपके द्वारा लिए गए निर्णय काफ़ी सराहनीय होगा। इसमें आप जो भी डिसीजन लेंगे सफलता कदम चूमेगी। खासकर इन छह राशियों के लिए ये चंद्रग्रहण बहुत ही शुभ रहने वाला है, बहुत ही विशेष रहेगा। तो दोस्तों, इसीलिए तो कहा है कि पैसे गिनते गिनते थक जाओगे। 80 वर्षों बाद 8 नवंबर को चंद्र ग्रहण, छह राशियां होंगी करोड़पति। दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। जय चंद्रदेवाय।